बेबी का परिवार बहुत ही गरीब परिवार था। की सेहत खराब हो गई थी बाओ जी आज आप घर पर आराम कर लेना मैं मटके बेच कर आती हूं वैसे भी आज स्कूल के छुट्टी है घर पर बेकार बैठने से तो आच्छा है मैं कोई काम ही कर लूं अरे बेता नहीं तुम क्यों तेकलिफ उठाओगी घर पर आराम से बैठ पिता बार-बार उसे मना करते रहे पर उसने सुनी नहीं माने भी पीछे से आवाज लगाई बेटा मत जाओ धूप तेज है घर वाबस आ जाओ मा कोई बात नहीं मैं जल्दी लोटाओंगी बेबी ने मा की भी नहीं सुनी ये लड़की भी ना मेरी भी नहीं सुनती फिर म घर के अंदर चली गई सडक के किनारे बैठकर बेबी थंड़ा थंड़ा पानी देने वाली थंड़ी थंड़ी मतकी आईए आईए लीजे मतका तभी वहां से गुजर रहे एक लड़के ने बेबी के पास रुक कर कहा अरे बेबी आज तुम मतके बेच रही हो तुम्हारे बाओ जी कहा है मतके तो वह बेचते हैं ना यूँ उसे जानने वाले ने पूछा दरसल बाओ जी की सहब ठीक नहीं है इसलिए अज मतके बेचने मैं आई हूं ये सुन लड़का जोर से हसने लगा तुम भले जितनी भी मैनत कर लो फिर भी दशेरे में नए कपड़े पैसे पूछलो तो हम दे देंगे ना अगर पैसे नहीं तो कुछ पुराने कपड़े ही दे देंगे आपके पास पैसे जरूर होंगे पर औरों से बात करने की समझ और संसकार नहीं है माना कि हमारे पास पैसे नहीं पर भगवान की दया से हमारे पास बाकि सब कुछ है कभी वहाँ से वापस लोटा दिन भर घुमने के बाद भी बेबी केवल दो या तीन ही मटके बेच पाई थी बेबी ठक खार कर घर वापस लोटी तुम्हें इतनी मेहनत करनी की क्या जरूरत थी चांच पी लो बेबी ने चांच पिया और पैसे देते हुए बोली मा ये लो प खड़े-खड़े कुछ सोच रही थी कि पिछले साल दशेरे की दिन उसने कितना बड़ा हंगामा किया था दशेरा पस कुछी दिनों में था तब बेबी ने मा से कहा मा दशेरी की छुट्टियां लगी है ना हमारी टीचर्स हमें कहीं पिक्निक पर ले जाना चाती हैं हमें इस पिक्निक के लिए पूरे पंद्रा सो रुपे चाहिए और पांच दिनों में पैनने के लिए तरह-तरह के कपड़े और दशेरे की दिन तियोहार हम वहीं पर बेटा तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें पैसे और ने ने कपड़े दिला दूँगा ठीक है ना पिता की बाते सुन बेबी बहुत खुश हो गई एरे वाँ मेरे बावजी तो बहुत अच्छे हैं पिछले साल की ये सारी बाते याद कर बेबी को बुरा लग रहा था पैसे की सूशती ही नहीं थी और पैसे खर्च करवाती थी पर मैं आइंदा ऐसा कभी भी नहीं करूंगी क्यूंकि मैं मेहनत की किमत समझ चुकी हूं बेबी ने उस परस कोई जिद नहीं की दिन बीते फिर दशहरे का दिन आ ही गया गाओ में सभी मंदिर जा रहे थे बेबी भी अपने घर के सामने रहे मंदिर चली गई अरे रे लगता है ये पैसे ही जोड रही है अब तक यूं उसका अपमान करते हुए उस लड़के ने कहा बेबी को तो पहले बहुत घुसा आ रहा था फिर भी वो मंदिर के अंदर गई मंदिर में सभी ने बेबी को अजीब नजरों से देखा अरे ये क्या भीग मांगने वाले मंदिर के अंदर कैसे गुसे उस औरत के ऐसे कहने पर पंडित जी बोले माई आप जो कह रही है वो बिल्कुल सही नहीं है मंदिर में आने वाला हर भक्त भगवान की नजर में एक समान होता है चाहे वो गरेब हो या अमीर आप जल्दी से अपने कान पकड़ लीजिए वरना मा दुरगा आपको माफ नहीं करेंगी बेबी ने उसके पास रहे पैसे देते हुए पंडिची से कहा पंडिची ये पैसे रख लीजिए दरसल मेरे दोस्तोंने दशहरे की दिन मैं भी उनकी तरह नए कपड़े पहनो इसलिए मुझे दिये थे पर मैंने नए कपड़े खरीदे नहीं, इसलिए आप इने दुर्गामा के चर्णों में रख दीजिए मेरे जिन दोस्तों नों भी मुझे पैसे दिये थे न, उन सभी का कल्यान हो, ऐसे भगवान की चर्णों में प्रार्थना कर रख दीजिए अच्छा बेटा, पर ये पैसे तुम हुंडी में डाल दो ठीक है पंडित जी, बेबी ने पैसे हुंडी में डाल दिये, और वो वापस घर जाने के लिए निकली, रास्ते में उसे एक बुड़ी औरत दिखाई दी मैं सीडियां उतर नहीं पा रही हूँ, तुम मेरी मदद कर दोगी? हाँ, जरूर बेबी ने उनका सामान पकड़ा और सीडियां उतरने में उनकी मदद की बेटा, क्या थोड़ी दूर चल कर तुम मेरी मदद करोगी? मुझे दो चार घरों में जाना है, मैं ये बोच उठा कर नहीं जा पाऊंगी मुझे ये फल कुछ लोग में बाटने है, क्या तुम मेरी साहता करोगी? हाँ, जरूर आऊंगी ना फिर बेबी और वो बोड़ी औरत एक धनवान के घर गए उन धनवान के घर दुर्गा मा की पूजा में तरह तरह के भोग चड़ाए हुए थे और वे सभी पूजा कर रहे थे उस बोड़ी औरत को देख आईए, आईए मा जी, आपको देख लगता है जैसे मैंने साक्षा दुर्गा मा को ही देखा हो भोजन कर लीजिए वो, वो, मेरी पूती है ये कहने पर धनवान औरत ने बेबी को कपड़े दिये नहीं, नहीं, मुझे नहीं चाहिए बेबी के मना करने पर भी उन लोगों ने जबरदस्ती उसे कपड़े दिये वे दोनों भोजन कर घर से बाहर निकले दादी मा, आपने उनसे ये क्यों कहा कि मैं आपकी पोती हूँ पर मैं तो आपके कुछ नहीं लगती न यहीं सोच कर उनों ने मुझे कपड़े दिये बेटा, कोई बात नहीं तुम मेरी पोती जैसी ही हो न चलो फिर वे दोनों एक गरीब के घर गए गरित परिवार अपनी यथा शक्ति अनुसार दुर्गा मा के सामने भोग चड़ा कर उनकी पूजा कर रहे थे उस बूड़ी औरत को देख बहुत अच्छा लगा कि आप यहां पर आई बैठिये, ये प्रशाद लीजिये उस औरत ने घर में बनाया प्रशाद उन दोनों को दिया उन दोनों ने प्रशाद लिया और घर से बाहर निकले बेबी कुछ सोच रही थी क्या हुआ बेटा, क्या सोच रही हो दादी मा, दुर्गा मा की नजरों में हम सब एक समान है ना? हाँ बेटा तो फिर जो बहुत धनवान होते हैं वो दुर्गा मा के सामने तरह तरह के वेंजन भोग में लगाते हैं उन्हें रेशमी साड़ी पहनाते हैं और उनके यहाँ पर आए कई भक्तों को भी रेशमी साड़ी देते हैं पर अभी हम जिस घर से लाटे हैं वे तो बहुत गरीब है, तो क्या मा दुर्गा उनके चड़ाय भोग को स्विकार करेंगी? क्यूं नहीं करेंगी? मा की नजरों में सभी भक्त एक जैसे हैं, मनुश्यों में ही अमीरी गरीबी का भेद होता है, मा के दर्बार में नहीं, मा के लिए सहब एक समान है, चाहे वो राजा हो या रंग, मा तो बस भक्तों की भक्ति से ही प्रसन होती है यूँ बात करते हुए वे दोनों कई घरों में जाकर आए फिर अंत में वे दोनों बेबी के घर आए वहाँ पहांच कर बेबी ने कहा दादी मा ये तो मेरा घर है आप मेरे मा और बावजी को जानती हो हाँ क्यों नहीं मैं तो सब को जानती हूँ जहां हर कोई मा की पूजा कर रहा है वहां तुमने भला दुर्गा मा की पूजा क्यों नहीं की फिर वे दोनों घर के अंदर गए बेबी के माता पिता उस औरोत को यूही देखे जा रहे थे उन्होंने उनसे पूछा ही नहीं कि वो कौन है कहां से आई है पूजा होने के बाद ये रख लीजिए मैं तुम्हें प्रशाद देना भूल गई उस बूड़ी औरत ने उन्हें प्रशाद दिया दोनों ने उस प्रशाद को लिया अच्छा तो मैं चलती हूँ इतना कहकर वो वहां से जा रही थी दादी मा अपना ध्यान रखना बेबी के माता पिता ये सोचकर हैरान हो रहे थे कि उनके घर पर कौन आया था इतने में अचानक उस औरत का दिया हुआ प्रशाद एक सोने के मटके में बदल गया सोने का मटका देख उन तीनों की आँखे चमक उठी वे तिनों समझ गए साक्षाद मा दुर्गा ही आई थी मा अब मेरी समझ में आ गया है मा दुर्गा सुएं अपने पास आकर हमें त्योहार का महत्व समझा कर गई भले ही हम औरों की तरह धनवान नहीं पर हमें पूजा करने के लिए धन की नहीं श्रता की जरूरत है देखो न मा इस तरह सुएं सभी सच्छे भक्तों के घर गई और खुद उन्हें दर्शन दिये जो भी अपने दर पर आता है उन्हें हमें घर से वापस नहीं लोटाना चाहिए बल्के उनकी साहता कर उन्हें वापस भैजना चाहिए मा ना जाने किस रूप में आकर हमारी परिक्षा लेती है हमारा परताव देख कर ही मा हमें आशिर्वात देती है और अपना जीवन बदल जाता है हम भला करेंगे तो हमारे साथ मा भला करेगी और हम बुरा करेंगे तो बुरा बेटी की बात सुन माता पिता बोले हाँ बेटा सही कहा जै मा दुरगा फिर वे उस मटके में आये धन से बहुत धनवान हो गये उन पैसों से उनका जीवन सुखी तो हो गया था पर साथ ही साथ वे हर दिन अन्यदान भी किया करते थे इस तरह गरीबों का पेट भर वे उनकी भूक मिटाया करते ये देख दुरगा माने उन्हें सुखी होने का आशिरवात दिया